वीडियो स्टार्ट करने से पहले वीडियो के कॉमेंट सेक्शन में अपने कंट्री का नेम कॉमेंट करके जुरूर बताना इस नए लोगडून में हम मोस्टली अपना टाइम मोविज और वेब सिर्स को देखर स्पेंड करते हैं लेकर लागे में टॉप 10 हॉलिवूड मोविज जो के बहुत ही अच्छी और बहुत कमाल की हैं और सबके IMDb रेटिंग्स बहुत अच्छी हैं सबी मोविज हिंदी डब्ड में YouTube पर अवेलेबल हैं और सब मोविज के लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे हर मोवि को 30 से 40 सेकेंड्स मिलेंगे जिसमें समझेंगे कि ये मोविज वारा टाइम क्यों डिजर्फ करती हैं और ये फैमिली के साथ देखने लायक है के नहीं विदाउट अनी वेस्ट ओफ टाइम मोविज का काउंटान स्टार्ट करते हैं हमारी हर टोप 10 मोविस की लिस्ट में डेफिनिटली एक कॉमेडी मोवी ऐसी होती है जिसको हम अपनी फैमिली के साथ इन्जॉय कर सकें नमबर टैन पर है जॉन सीना की कॉमेडी मोवी 2019 की प्लेइंग विद फायर यह मोवी WWE प्रफेशनल रेसलेट जॉन सीना की है एक फायर ब्रिगेड का क्रिव चार बच्चों को रेस्क्यू करता है लेकिन उन बच्चों के पेनिट्स नहीं मिल पाते जिसके बात वो बच्चे फायर ब्रिगेड वालों के पास ही रुख जाते हैं और वो बच्चे फा लेगी आपको पता ही नहीं जलेगा आज मैं आपको एलियन एक्शन सजेस्ट कर रहा हूं नमबर नाइन पर है मेरी पर्सनल फेवरेट 2012 की एक्स्ट्रीम एक्शन थ्रिलर मूवी एलियन एक्शन बैटल शेप इस मूवी का IMDB रेटिंग पर तो बिल्कुल भी मज़ जाना नेवी का एक्रियू उस मंदर में प्रैक्टिस के ले जाता है लेकिन वहाँ पर दूसरी धुनिया से दुश्मन आ जाते हैं जो इतने ताकत वारे तरह खतरनाक होते हैं कि उनको अहराना नामुम्किन सा होता है सिर्फ एक्शन का वर्ड यूज करना इस मूवी की बेज़ती होगी इस मूवी में बहुत बहुत सदे तबाही है ट्रस्ट मी आप इस मूवी को बार बार देखोगे और आपने इस मूवी जैसे एक्शन पहले कभी नहीं देखा होगा मूवी आपको अपने साथ स्टार्ट से लेकर एंड तक बिल्कुल इटाइच रखेगी. मुवी के स्टार्टिंग के कुछ सीन्स को अगर स्किप कर दे जाए तो इस मुवी को फैमिली के साथ इंज्वाइक किया जा सकता है. फाइटिंग मुवी तो हम सब देखना पसंद करते हैं, लेकिन गिसी पेटी फाइटिंग मुवीज देखकर हम सब पक चुके हैं, अब हमें कुछ बढ़ कर चाहिए. कियनु रीफ्स की वन अफ दे बेस्ट एक्स्ट्रीम फाइटिंग, 2013 की मैन अफ टाइची. एक बहुत बड़े बिजनसमेन को एक फाइटर की तलाश होती है, जो उसके लिए लड़े, और उसको वो फाइटर मिलता भी आ है. जब उस फाइटर को फाइटिंग करने के लिए पैसे मिलते हैं, उस फाइटर पर पागल पंसवार हो जता है. मुवी में बहुत ज़ता ट्विस्टन टर्न्स भी आते हैं, लेकिन इस मुवी में बहुत कमाल कमाल की फाइटिंग्स दिखाए गई हैं. सब सची बात यहां कि आप इस मुवी को अपनी फैमिली के साथ इंज्जॉए कर सकते हो. अगर आपके वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बैल अके ज़रूर दुबाना ताकि आपको उमारे नेक्स्ट वीडियो की नॉटिफिकेशन मिल सके और अगर आपने यह सब मुवी इस हिंदी में बेस्ट क् कर सकते हैं आज के दूर में 18 प्लस कोमेडी और रोमैस का कॉक्टेल देखना किसको नहीं फिसंद नमबर 7 पर है 100% मास्टर पीस जिम केरी की 1994 की दिमास्क जिस मुवी में जिम केरी और कैमेरोन डियास का कॉम्बिनेशन हो उसको तो हमें एक दफा जरूर देखना चाहिए जिम केरी की मुवी को देखने का तो एक्सपिरियेंस यह अलग होता है एक आदमी के एक मास्क मिलता है जिसको पहने पर उसमें और किसी शतान में कोई फरक नहीं रहता वो सिरफ और सिरफ अपने दिल की सुनता है और उसे जो चाहिए होता है वो उसे हासिल कर लेता है मुवी आज से 27 पराणी है लेकिन देखने पर आपको बिल्कुल भी फील नहीं होगा कि आप 90's की कोई मुवी देख रहे हो स्टोरी है एक आदमी के जो के अपने वाइलेंट पास्ट को भुला चुका है और क्राइम की दुनिया चोड़कर एक शरीफ आदमी की जिन्दगी गुजार रहा हुता है लेकिन उसकी एक दोस्को कुछ लोकल करिमिनल्स और लिकल अक्टिफिटीस करने के लिए मजबूर करते हैं और अपने आसपास बुरी चीजों को देखकर उसको क्राइम की दुनिया में वापिस आना पड़ता है और क्राइम के दुनिये में वापिस आकर वो बवाल मचा दिता है इस मुवी में आप शौकिंग ली बहुत सथ एक्षिन देखोगे और एक नए किसम के थ्रिलर का एक्सपिरियंस करोगे मुवी 18 प्लास है जिसकी बज़े से हम इसको फैमले के सथ इंजॉय नहीं कर सकते नमबर फाइफ पर है क्यानू रिफ्स की एक्स्ट्रीम साइलेंट एक्षिन मुवी 2014 के जौन विग भाई साब कभी सोचा नहीं तक एक साइलेंट एक्षिन मुवी तनी मज़िदार हो सकती है एक रेटायर्ट किलिड़ एक शरीफ आदमी की जिनकी गुजार रहा होता है और उसकी बीवी के मरने के बाद उसकी जीनी के वज़े सिर्फ एक कुता होता है कुछ लड़के उसके घर में गुसकर उसके बहुत ज़्यदा पीटते हैं उसकी गाड़ी चुडाते हैं और उसका कुता भी मार देते हैं जिसके बाद जौन विग के सर पर बदला सवार हो जाता है और उसके आगे जो तांडव होता है वो तो आपको ज़रूर देखना चाहिए और जौन विग को मारने के लिए एक ओपन कॉंट्रेक्ट भी निकलबा दिया जाता है जौन विग एक आदमी का कर्जदार होता है और वो आदमी जौन विग से ऐसा काम करवाता है जो जौन विग नहीं करना चाहता है और वो आदमी जौन विग को वापिस क्राइम के दुनिया में गसीरता है जिसके बाद मुवी में ऐसा ट्विस्ट आता है कि मुवी की स्टोडी बदल के रह जाती है और जॉन विक जहां से घुजरता है लोग उसको मारने के लिए खड़े हो जाते हैं अगर आपकी फैमिली में चियोर है तो आप इस मुवी को अपनी फैमिली के साथ देख सकते हो नमबर थ्री पर है मेरी मोस्ट फेवरेट अगेन कियानू रीव्स की एक्स्ट्रीम फाइटिंग एक्शन थ्रिलर सस्पेंस 2019 की जॉन विक चैप्टर थ्री बाइस साथ मुवी के स्टार्ट में थ्रिलर और फाइटिंग स्टार्ट हो जाती है और मुवी स्टार्ट से लेकर एंट तक आपको अपने साथ बिल्कुल इटैश रखेगी जॉन विक को मारने पर 15 मिलियन डॉलर का इनाम रख दिया जाता है चैप्टर थ्री में आप चुरियां, चाकू, बाइक्स, घोड़े, तलवारें और बुक्स से हंडर्ड़ ओफ मैन का मर्डर होते हुए देखोगे अगर आप चैप्टर थ्री को देखने से पहले चैप्टर वन और टू देख लेते हो तो ट्रस्ट की आपको जॉन विक चैप्टर थ्री देखने का बहुत ज़दा मजाएगा सबसे अची बात ही है कि आप इस मुवी को अपनी फैमिली के साथ इन्जॉय कर सकते हो नमबर टू पर है टॉम क्रूस की एक्स्ट्रीम एक्शन मुवी मुवी में जब टॉम क्रूस हो तो एक्शन और सस्पेंस की लिमिट्स को क्रॉस नहीं बलके तोड़ दिये जाता है इस मुवी के अक्शन जीज आपको हिला के रख देंगे बहुत अची बात है कि हम इस मुवी को यूट्यबर हिंदी डम में इन्जॉय कर सकते हैं एक और्गनाजेशन जिसका नाम सिंडिकेट है वो कंट्री की सबसे बड़ी और्गनाजेशन को तोड़ना चाती है और गवर्मेंट को तबाह करना चाती है जिनका कुछ अंडर कवर एजनेट्स का गुरूप रोकता है मुवी को में इस बिल्कुल भी मत करना ट्रस्ट की आप मुवी को बहुत ज़दा इंजॉय करोगी मुवी तो ये बहुत कमाल किया है लेकिन फिर भी ये मुवी फैमिली के साथ देखने के लिए डॉटफूल है हमारे लिस्ट में नमबर वन पर है ओसकर विनर कॉरियन मुवी 2019 की पैरसाइट बेसिकली पैरसाइट का मतलब होता है किसी दूसरे के पैसों पर पलना भाई साबब तो कॉरियन सिनेमा भी बहुत आगे जा चुका है ये मुवी 2020 में बेस्ट मुवी का उसकर जीच चुकी है एक गरीब लड़का एक रिच फैमिली की लड़की को एज़ा ट्यूटर पराने के लिए जाता है जिसके बाद कंटिन्यूजली जूट बोलने के बहुत बड़ा सिलसला चल पड़ता है और उस लड़के की पूरी फैमिली उस घर के अंदर कबजा जमालती है मुवी में बहुत ज़दा ट्विस्ट अंटर्ण आते हैं लेकिन कुछ भी इलोजिकल नहीं होता मुवी 18 प्लस है जिसकी वज़े से रिग्रेट के साथ कहना पड़ रहा है कि इस मुवी को हम अपनी फैमिली के साथ नहीं कर सकते दोस्तों मैं ऐसी तरह की इंटरस्टिंग वीडियो से लाता रहूँगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बैल लेकिन जुरूर दुबना ताके मारे नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके तब तक के लिए लव यू टेक केर बबाई